तो दोस्तों कैसे हैं आप? उम्मीद है अच्छे ही होंगे। तो दोस्तों हमारी आज की पोयम का टाइटल है Amanda CLASS 10TH, आपकी इंग्लिश की पोयम जिसका नाम है अमांडा। इसकी हम समरी देखेंगे ताकि ये समरी आपकी टर्म टू बोर्ड एग्जाम में हेल्पफुल हो सके। तो शुरू करते हैं दोस्तों, बिना टाइम वेस्ट करे हम हमारी पोयम की समरी को। The poem Amanda by Robin Kelin describes a girl named Amanda and her mother who is nagging or scold her for her mistakes. मतलब यहाँ पे हमको क्या बोल रहे हैं, यहाँ पे बोल रहे हैं कि अमांडा, अमांडा हमारी पोएम का नाम है, जिसके जो राइटर है वो कौन है, रॉबिन कैलिन। वो डिस्क्राइब कर रहे हैं गर्ल को जिसका नाम है अमांडा और उसकी मदर को भी डिस्क्राइब कर रहे हैं, जिसमें जो उसकी मदर है वो नेजिंग कर रही है या स्कोल्ड कर रही है, मतलब डांट रही है किसको, अमांडा को, जो भी उसने मिस्टेक करी है उसके लिए। तो अभी हमने क्या देखा, हमने देखा कि जो पोएम अमांडा है उसके राइ-, उसके ऑथर रॉबिन कैल-, कैलिन है और ये जो पोएम है ये डिस्क्राइब कर रही है अमांडा गर्ल को और उसकी मदर को कि कैसे जो उसकी मदर है वो उसको डांट रही है, स्कोल्ड कर रही है या नेजिंग कर रही है उसकी जो भी मिस्टेक्स है उसके कारण। इसके आगे चलते हैं हम नेक्स्ट स्लाइड पे। तो दोस्तों सेकंड क्या है, She is the first pointed or scolded out most probably by mother for bra-, biting her nails and for not sitting in the right posture. तो सबसे पहले अब जो उसकी मदर है अमांडा की, वो उसको क्या कर रही है, डांट रही है। हमने फर्स्ट स्लाइड में ये देखा। अब सेकंड स्लाइड में हमसे क्या बोल रहे हैं, कैसे डांट रही है, वो स्कोल्ड कर रही है, डांट रही है। कैसे डांट रही है, सबसे पहले तो डांट रही है कि नाखून, नाखून को अमांडा चबा रही थी, इसके काल-, कारण उसकी मम्मी ने उसको क्या करा, डांटा, स्कोल्ड करा। And for not sitting in the right posture, और वो राइट पोस्चर में भी सिटिंग नहीं कर रही थी इसी के लिए। और उसकी जो मदर है उसने फील भी करा कि जो अमांडा है वो बहुत लेजी मैनर में बैठी हुई है, इसी के कारण जो उसकी मदर है उसने उसको, अ, जो उसकी मदर है अमांडा की, उन्होंने अमांडा को क्या करा, स्कोल्ड करा, मतलब आप बोल सकते हो डांटा। अब इसी के कारण अमांडा का रिएक्शन क्या रहा, तो अमांडा ने इमेजिन करा, जब उसकी मदर उसको डांट रही थी तो अमांडा ने इमेजिन करा कि वो क्या है, मरमेड है। मरमेड मीन्स जल परी है, जैसा कि आप इस इमेज में देख सकते हैं, ये क्या है, जल परी है। Who lives a calm and relaxing life in the beautiful green sea. मतलब क्या है इसका? इसका मतलब है दोस्तों कि अमांडा जो है उसने इमेजिन करा खुद को कि वो क्या है, मरमेड है। अब मरमेड मतलब जलपरी है। कहाँ पे जलपरी है? एक समुद्र में। वो समुद्र कौन सा है? ब्यूटीफुल ग्रीन सी। या आप, आपको एग्जाम में ऐसा आ सकता है एमरल्ड सी। एमरल्ड सी मतलब ग्रीन सी ही होता है, तो कंफ्यूज नहीं होना है, मैंने सिंपल सी भाषा में लिखा है। तो अमांडा ने खुद को इमेजिन करा जलपरी के रूप में। कहाँ पे करा इमेजिन? तो सम, ग्रीन समुद्र में करा, जहाँ पे बहुत शांति है, जहाँ पे उसको कोई डांटने वाला नहीं है और वो अपनी लाइफ जो है रिलैक्स से जी सकती है, काम डाउन होके अपनी लाइफ जो है वो जी सकती है। अब हम थर्ड स्लाइड पे चलते हैं। अब स्टूडेंट्स आके देखिए, further she snagged for not cleaning her room and shoes and also for not doing her homework. मतलब अब उसकी जो मदर है अमांडा की, वो उसको वापस से डांट रही है, उसकी वापस उसकी माँ ने उसको डांटती है। क्या क्यों डांटती है? क्योंकि उसने अपना रूम जो है वो क्लीन नहीं करा था और उसने जो शूज़ है वो भी उसने क्लीन नहीं करे थे, यहाँ तक कि उसने अपना होमवर्क भी कंप्लीट नहीं करा था। मतलब आप देख रहे हो उसकी जो मदर है वो उसको बार बार में टोक रही है। शुरू में उसकी मदर ने उसको टोका उनकी अपने नाखून मत चबाओ, फिर शोल्डर्स आपके प्रॉपरली बैठो, आप लेज़ी होके मत बैठो, फिर यहाँ पे होमवर्क कंप्लीट नहीं करा, रूम क्लीन नहीं करा, शूज़ क्लीन नहीं करे, इसके कारण भी उसको डांट पीट रही है। तो अब जैसा हम उस फर्स्ट सेकंड पैराग्राफ में वो खुद को मरमेड के रूप में इमेजिन कर रही थी, ऐसे अब वो किस रूप में इमेजिन कर रही है खुद को? She then imagine herself herself to be an orphan because she is now fed up of being watched by parents continuously. मतलब क्या है इसका? इसका मतलब है तो अब खुद को इमेजिन कर रही है ऑर्फन के रूप में। ऑर्फन देखो मैंने लिखा भी हुआ है अनाथ, मतलब वो अब अनाथ के रूप में खुद को इमेजिन कर रही है। तो सोचिए उस बच्ची पे क्या बीत रही होगी जब उसके मम्मी पापा है फिर भी वो खुद को अनाथ महसूस कर रही है। क्यों कर रही है? क्योंकि उसके जो मम्मी है वो उसको बार बार डांट रही है, डांट रही है। मैं आपको ये भी बता दूं स्टूडेंट्स कि इस पोएम में अब मैंने लिया है मदर, कि मदर जो है उसको डांट रही है, मैंने फादर नहीं लिया है। लेकिन जब आप इस पोएम को रीड करेंगे तो आपको कहीं भी ऐसा शब्द नहीं मिलेगा कि उसकी मदर उसको डांट रही है। यहाँ पे बस बोला है कि उसको डांट रहे हैं जो भी उसके फादर हो सकते हैं या मदर हो सकते हैं। अब यहाँ पे हमको स्पेसिफिकली नहीं दिया है, तो आ, हम जो आपकी बुक है, जो सैम्पल पेपर्स की जो बुक है, हम उसमें मदर लेके चल रहे हैं। अधिकतर बुकों में मदर लिया है, इसके लिए हम भी जो है मदर, मदर वर्ड ही लेके चलेंगे, क्योंकि जनरली जो है मदर ही जो है अपने चिल्ड्रंस को डांटती है।
तो हम यहाँ पे थे कि वो अब इतनी तंग आ चुकी है अपने मम्मी पापा से, मतलब मम्मी पापा से जो उनको बार बार जो है उसकी गलतियों पर माँ बाप जो टोक रहे हैं उससे इतनी तंग आ चुकी है कि अब वो क्या चाहती है कि वो अनाथ हो जाए, ऑर्फेन हो जाए, मतलब अनाथ हो जाए, because she is now fed up. वो तंग आ चुकी है बार बार जो माँ बाप का टोकना है उससे बाय पेरेंट्स कंटिन्यूसली। तो अब यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। अब फोर्थ स्लाइड पे चलते हैं। हमने नेक्स्ट स्लाइड पे देखा था कि वो अब खुद को इमेजिन कर रही है कि वो ऑर्फन रहना पसंद कर रही है, वो इतना अपने माँ बाप के बार बार टोकने से तंग आ चुकी है। अब ऑर्फन रह के वो क्या करेगी, मतलब अनाथ होके वो क्या करेगी, तो कहती है वो she said that she would have enjoyed her freedom, वो अपनी फ्रीडम को इंजॉय करेगी। मतलब अभी जो है वो अपनी फ्रीडम को इंजॉय नहीं कर पा रही क्योंकि उसको बार बार टोक रहे हैं उसके मम्मी पापा, बट अब वो अनाथ हो जाएगी तो बार बार मतलब उसको कोई टोकने वाला नहीं बचेगा, वो अपनी फ्रीडम को इंजॉय कर पाएगी। Then by making the patterns of her bare feet on the sand and moved and would live a peaceful life. मतलब बेयर फीट मतलब नंगे पावों और पीसफुल लाइफ मतलब शांतिपूर्ण जीवन को व्यतीत करना। तो यहाँ पे वो कहती है कि वो सड़क पे घूमेगी, रोमिंग करेगी स्ट्रीट को, और फिर जो नंगे पाँव से क्या करेगी, रोमिंग करेगी स्ट्रीट को ऑन the sand, और जो उसकी जो सॉफ्ट सैंड है वो जो उसके पैरों पे लगेगी तो वो उसको पीसफुल लाइफ का आनंद ले देगी। मतलब अब हम यहाँ से हम क्या कंक्लूज़न निकाल सकते हैं, यहाँ पे हम कंक्लूज़न निकाल सकते हैं कि जो पहले उसकी मदर थी वो उसको सैंड में जाने से मना करती थी, बट अब अगर वो ऑर्फेन हो जाएगी तो उसको कोई रोकने वाला नहीं होगा उसकी फ्रीडम को, वो जा सकेगी। तो वो नंगे पाँव सड़क पे चलेगी और on the sand and would have to peaceful अपनी लाइफ को जिएगी। नेक्स्ट क्या बोल रहे हैं, next Amanda is scolded for eating too many chocolates as this causes pimples. She is also scolded for not listening to her mother. मतलब अब यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, अब उसकी मदर उसको वापस से डांट रही है। स्कॉल्ड मतलब डांटना होता है, मैंने बता ही दिया तुमको। वापस से डांट रही है उसकी मदर। क्यों डांट रही है कि तू बहुत ज़्यादा चॉकलेट्स खा रही है। अब चॉकलेट्स खाने में क्या बुराई हो गया, तो अभी जो अमान-, अमांडा जो जिस एज में है वो कौन सी एज है, टीन एज एज है। अमांडा जो अभी एज में है वो टीन एज एज है। <clears throat> तो अब वो बहुत सारी चॉकलेट्स खा रही है, तो अब जिस एज में टीनेज में जो बच्चों है उनको ज़्यादा चॉकलेट्स खाने पे फेस पे पिंपल हो जाती है। तो इसी, इसीलिए उसकी मम्मी उसको टोक रही है कि ज़्यादा चॉकलेट्स मत खाओ क्योंकि तुमको मालूम है ना तुमको पिंपल की कॉज है। इसी के लिए वापस उसकी मम्मी उसको टोक रही है और इसी के लिए भी टोक रही है कि वो म-, उसकी मम्मी की बात को सुन नहीं रही है। अब क्यों नहीं सुन रही है, क्यों? क्योंकि वो तो खुद का इमेजिन कर रही है। हमने देखा कि वो अभी यहाँ पे, यहाँ से लेकर यहाँ तक खुद को ऑर्फन, ऑर्फन इमेज कर रही थी या इमेजिन कर रही थी, उसके पहले वो खुद को मरमेड इमेजिन कर रही थी। तो अपनी मम्मी की बात को कैसे सुनेगी, इसके लिए उसकी मम्मी ने उसको डांटा भी क्यों कि तू मेरी बात को क्यों नहीं सुन रही है।
है ना। <clears throat> उसकी मम्मी ने उसको बोला था will you please look at me when I am speaking to you, कि तुम मेरी तरफ देखोगी जब मैं तुमसे बात कर रही हूँ, इग्नोर क्यों कर रही हो मेरे को, ऐसा भी उसकी मम्मी ने उसको डांटा। तो यहाँ तक आपको समझ में आ जाना चाहिए। अब मैं लेके चलता हूँ आपकी नेक्स्ट स्लाइड पे। तो अभी तक हमने देख लिया था कि <clears throat> Amanda की मदर उसको बोल रही थी कि मेरी तरफ तुम देखोगी, तो वापस से जो है अमांडा जो है वापस से कुछ सोचने लग जाती है। वो क्या सोचने लग जाती है, तो देखो अमांडा अब क्या इमेजिन करती है now, so now Amanda thinks क्या करती है, रुपेंज, रोपेंजल। अब रुपेंजल जैसा कि आप इस पिक्चर में देखते थे, आप सभी बच्चों को मालूम पड़ गया होगा कि ये किसकी इमेज है, ये आपकी डिज्नी की मूवी रोपे, रोवेन, रोपेंजल की इमेज है। तो वो अब खुद को रोपेंजल के कैरेक्टर से इमेजिन कर रही है। अब रोपेंजल का कैरेक्टर जिसने ये मूवी देखी होगी उसको तो एकदम से समझ में आ जाएगा। मैं आपको फिर भी बता देता हूँ, जो रोपेंजल है ये क्या कैरेक्टर है, फेरी टेल का कैरेक्टर है। अब इस स्टोरी में बेसिकली होता क्या है, एक गर्ल रहती है, जैसा कि आप इस इमेज में देख सकते हैं, वो एक कॉटेज में उसको जो है चुड़ैल लाके बंद कर देती है। अब वो उसके जो, जो ये जो गर्ल है इसके क्या रहते हैं, ब्यूटीफुल ब्राइट हेयर रहते हैं। अब इसके जो क्या रहते हैं, ब्यूटीफुल ब्राइट हेयर रहते हैं, और उसको घर में किसी ने बंद कर दिया, वो कौन है, चुड़ैल है। अब ये जो अपने बाल है उसको लटका के क्या हो जाती है, बार बार बाहर चले जाती है। बट अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे वो खुद को रुपेंजल बोल रही है कि मेरे को रुपेंजल, कि मैं रुपेंजल हूँ। अब रुपेंजल फेरी टेल का एक कैरेक्टर है and want to live in a hug tower like her, है ना। वो हग टावर में रहना चाहती है, जैसा कि आप इस इमेज में देख सकते हैं, जैसा कि रुपेंजल रहती है इन टावर, और वो जो टावर में रहना चाहती है वो अलोन रहना चाहती है। अब आप देख सकते हैं जो अमांडा है और जो रुपेंजल है, इन दोनों का जो कैरेक्टर है ये तो बिल्कुल अपोजिट ही है। जो रुपेंजल है वो यहाँ से बाहर जाना चाहती है, बट जो अमांडा है वो इसके अंदर ही रहना चाहती है। फिर वो क्या बोलती है, मैं इसी घर में जो इसी टावर में रह के पीसफुल लाइफ जीऊँगी and will never allow anyone to come in, फिर इस टावर में मैं किसी को भी आने नहीं दूँगी, है ना। अब यहाँ पे वो ऐसा क्यों बोल रही है, क्योंकि वो इतनी अपनी मम्मी पापा के बार बार स्काउल्ड करने से इतनी तंग आ चुकी है कि अब वो इस अलोन रहना चाहती है, वो पीसफुल अपनी ज़िंदगी जीना चाहती है। अब फाइनली जो उसकी मदर है वो उसे पूछती है हर टू स्टॉप कि अब वो, अब उसकी मम्मी ने ऑब्वियसली अगर आपकी मम्मी आपको इतना डांटेंगी तो आपको थोड़ा गिल्टी फील्ड होगा, सैड फील्ड होगा, ठीक प्रकार उसी को भी सैड फील्ड हो रहा है। तो उसकी मदर अब उसको बोल रही है, यहाँ पे जो है इस लेसन, इस पोएम की आयरनी आ जाती है। तो फाइनली जो मदर है वो कहती है कि अब तुम अपना ये जो मूडी, ये जो सैडी मूड है, सैड मूड है, इसको स्टॉप करोगी, because she does not want anyone to blame for harassing her daughter.
इसका मतलब है कि उसकी जो मदर है वो नहीं चाहती थी कि कोई भी उससे अप, उसकी जो बेटी है उसको अप, अपनी बेटी को परेशान करने के लिए दोषी ठहराए कि उसकी मदर ने उसके ऊपर पूरा डोमिनेट कर रखा है, उसकी मदर की पूरी बात उसको सुनना पड़ती है। उसकी माँ ऐसा नहीं चाहती थी। जब भी उसकी मम्मी ने बोला कि आ, क्या तुम अब अपना ये सैडी मूड बंद करोगी, आ, नहीं तो बिकॉज क्यों बोला, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि कोई भी उसको ब्लेम करे कि उसने अपनी बेटी को हरासमेंट फील करा है, मतलब आ, इतना सब कुछ इसको बार बार स्काउट फील करवाया है, स्कॉल्ड फील करवाया है, सॉरी स्कॉल्ड होता है, स्काउट नहीं होता है। अब हम हमारी नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड पे चलने से पहले मैं तुमको एक और बात बता दूं, जो ये रुपेंजल का जो कैरेक्टर है ये बाहर जाना चाहती थी इससे, बट जो अमांडा है वो इसके अंदर ही रहना चाहती थी। और वो ये भी बोलती है कि मैं जो अपने जो इसके जो ब्राइट अब रुपेंजल का कैरेक्टर वो इमेजिन कर रही थी, तो मतलब उसके ऑब्वियसली लॉन्ग हेयर भी होंगे। अब ये जो उसके लॉन्ग हेयर होंगे वो इसका यूज़ नहीं करेगी बाहर आने जाने के लिए, क्योंकि वो तो आने नहीं चाहती, वो इस कॉटेज में अलोन रहना चाहती है। अब हम चलते हैं हमारे लास्ट स्लाइड के ऊपर। तो ये हमारी इस चैप्टर की लास्ट स्लाइड है। इसके बाद इस पोएम, सॉरी ये पोएम फिर एक्सप्लेनेशन इसका ख़त्म हो जाएगा। और अगर अभी तक आपको ये पोएम की समरी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करें। <clears throat> अब शुरू करते हैं। At this time the poet has not written any reaction from Amanda side. अब अब इतना गिल्टी महसूस हो, हो गया अमांडा को कि अब पोएट ने कुछ लिखा ही नहीं है अमांडा की साइड की रिएक्शन को। जैसे अभी वो लिख रही थी कि मैं रुपेंजल बनना चाहूँगी, मैं मरमेड बनना चाहूँगी, मैं ऑर्फन रहना चाहूँगी, बट अब अमांडा ने ऐसा कुछ लिखा नहीं है। This constant nagging has made her so sad. और ये क्या बताता है कि अब वो बहुत सैड हो चुकी है, इतना उसको स्कॉल्ड करा है उसके पेरेंट्स ने। That she has even stopped to imagine herself to someone else. मतलब अब उसने इमेजिन करना भी इतना सैड होगी कि उसने बंद कर दिया है इमेजिन करना भी। She used to so in order to escape from the continuous harassment and dominance of her parents. तो ये मैंने बता ही दिया कि कंटिन्यूस हैरासमेंट के कारण उसका बार बार uh, आप बोल सकते हो टोकना और डोमिनेंस उसके पेरेंट्स का, इसके कारण बहुत ज़्यादा सैड हो गई, तो उसने अब इमेजिन करना ही बंद कर दिया। इसके लिए जो पोएट है उन्होंने कुछ ऐसा रिएक्शन लिखा नहीं है। तो यहाँ पे हमारी जो स्टोरी है ये कंप्लीट हो जाती है, जिसके जो राइटर है वो रॉबिन कैलिन है। अब रॉबिन कैलिन ऑस्ट्रेलियन राइटर है <clears throat> जिनको हम उनकी फेमस पोएम्स के कारण जानते हैं। तो यहाँ पे हमारी ये जो पोएम है ये एंड हो गई है। अगर आपको पोएम का एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करिए। Thank you.